स्टूडेंट्स, आज हम देखेंगे R H isoimmunization during pregnancy. ये जो है Midwifery and Gynaecology में से लिया गया, very important topic for viva and exam, ठीक है। रिटर्न के लिए भी इम्पोर्टेंट है, थ्योरी के लिए भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और ब-, मतलब बहुत ही इंटरेस्टिंग भी है, मतलब बेनिफिशियल टॉपिक है। अगर आपको इसकी नॉलेज प्रॉपर है तो आप किसी को भी इसके बारे में बता सकते हैं, है ना। तो चलिए आज हम ये देखते हैं। और जो भी बच्चे इस टॉपिक को देख रहे हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है कि इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड सर्कल में जो भी आपके फ्रेंड्स हैं उनको सर्कुलेट करें, जिससे कि वो भी इसका, अ, बेनिफिट ले पाएँ। अ, अगर आपके जो क्लोज़ हैं, कोई सिस्टर्स, ब्रदर, भाई बहन, मतलब कहने का, और जो फ्रेंड है, है ना, तो आप लाइक तो बिल्कुल नहीं करते हैं, भूल जाते हैं, और कमेंट भी बिल्कुल नहीं करते हैं। तो प्लीज़ आप कमेंट करके बताइए कि आपको किस तरीके के वीडियो चाहिए, ये कैसा वीडियो था, अच्छा था कि नहीं था, मतलब या क्या कमी थी, या कैसे इसको और इम्प्रूव कर सकते हैं, कुछ भी बता सकते हैं। कुछ टॉपिक बताइए कि आपको किस में वीडियो चाहिए, किसमें नोट्स चाहिए, है ना। और जो पहली बार देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन है उसको भी ज़रूर से प्रेस कर लें, जिससे कि जो भी, अ, वीडियो इसमें डाले जाते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। सभी एजुकेशन से रिलेटेड होते हैं और वो first year, second year, third year, fourth year किसी से भी, अ, लिया जाता है। तो अगर आपके लिए जो भी बेनिफिट होगा उसका, मतलब जो आपके यूज़फुल है उसको आप बेनिफिट ले सकते हैं उससे, यानी कि उसको आप देख लीजिए, नोट्स बना लीजिए अपनी नोटबुक में, और जो आपके लिए नहीं है उसको स्किप कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जो आर एच इनकम्पेटिबिलिटी है वो क्या है ना, तो ये है एक ऐसी कंडीशन जिसमें कि जो बेबी होता है, मतलब जो मदर होती है, जो प्रेग्नेंट मदर है, वो कैसी होती है, आर एच नेगेटिव होती है, लेकिन जो उसका बेबी वॉर्म में होता है वो आर एच पॉजिटिव होता है। यानी कि ये मदर है, ठीक है, जो कि आर एच नेगेटिव, और ये बेबी है जो कि आर एच पॉजिटिव है, ठीक है। और यहाँ पे ये प्लेसेंटा है, दोनों के बीच में जो क्या बैरियर काम कर रहा है, बैरियर का काम प्लेसेंटा कर रहा है, ठीक है। तो इन दोनों का ब्लड मिक्स तो नहीं हो रहा है, ठीक है। ये हम आगे आगे स्लाइड में देखेंगे कि वो कैसे मिक्स होता है, ठीक है। तो जो ये आर एच इसमें, आ, ये जो मदर है इसमें कैसे फिर बाद में एंटीबॉडीज़ बननी स्टार्ट हो जाती हैं और वो फीटस को कैसे करके, आ, प्रॉब्लम क्रिएट करती है, वो हम आगे की स्लाइड में देखेंगे, ठीक है। तो बच्चों मैं ये जानना चाहती हूँ कि जो भी हम ये देख रहे हैं, यानी कि before studying about the management of the pregnancy and child birth in, child birth in R H negative women, तो हम क्या करेंगे कि it is the important to know about blood group and R H factor. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम, अ, जो है blood group और उसके आर एच फैक्टर्स के बारे में जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, अगर हम इस टॉपिक को अच्छे से समझना चाहते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हालांकि ये सब आपको मालूम है ए बी ओ सिस्टम, लेकिन फिर भी क्या होता है कि रिवीजन हो जाएगा, है ना, और जिनको नहीं मालूम है वो इससे, अ, बेनिफिट ले सकते हैं। तभी तो आपको पता चलेगा कि आर एच इनकम्पेटिबिलिटी क्या होती है, isoimmunization क्या होता है ना।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एबीओ सिस्टम के बारे में देखें तो उसमें हमारे फोर ब्लड ग्रुप होते हैं जो कि ह्यूमन बीइंग में पाए जाते हैं, जैसे कि ए ग्रुप, बी ग्रुप है, O group, A B group. देखिए A B, A B and O, तो ये A B O blood group system है, ठीक है। इन चारों से मिलके ए ये blood group system बनता है, ठीक है। इसको डिटरमाइन कैसे करते हैं, इसको इनके नेम कैसे होते हैं, इनको डिटरमाइन कैसे करते हैं, on the basis of antigen, यानी कि किसमें कौन सा एंटीजन है उसके बेसिस से इनको पता चलता है कि ए है कि बी है कि ए बी है कि ओ है, ठीक है। जो कि उसके कहाँ पे पाया जाता है, surface of the person's red blood surface. ये जो रेड ब्लड सेल है इसके सरफेस पे ये पाया जाता है एंटीजन, ठीक है। तो देखिए ये है ब्लड ग्रुप, इसके डायग्राम के हिसाब से भी आप समझ सकते हैं और इसको बना भी सकते हैं अपने नोटबुक में, ताकि इजीली अंडरस्टैंड कर पाएँ। तो ये ब्लड ग्रुप्स हैं फोर, और ये जो है आरबीसीज हैं, यानी कि रेड ब्लड सेल है, इसके टाइप है रेड ब्लड्स के। इसी में देखिए कहीं पे एंटीजन है, कहीं पे एंटीबॉडीज़ हैं, इससे आपको पता चल जाएगा। और ओ में कुछ भी नहीं है। तो ये रिमेंबर के लिए करने के लिए बहुत ईजी रहेगा आपको डायग्राम बनाना, ठीक है। तो ये एंटीबॉडीज़ जो होती है, ए में कौन सी होती है, एंटी बी होती है, यानी कि आप इसको उल्टे करके समझ सकते हैं कि जो ए होता है उसमें एंटीबॉडी जो होती है वो बी होती है, और, और जो बी होता है उसमें एंटी जो एंटीबॉडीज़ होती है वो ए होती है, यानी कि दोनों में अपोजिट नेम से याद कर सकते हैं, ठीक है। तो ए में कौन सी एंटीबॉडी होगी, बी, और ए बी में कौन सी एंटीबॉडी होगी, एंटी ए, ठीक है। और जो ए बी होगा उसमें कोई भी एंटीबॉडी प्रेजेंट नहीं होती है, और ओ जो होता है उसमें दोनों ही एंटीबॉडीज़ प्रेजेंट रहती है, anti A and anti B, okay, anti A and anti B दोनों ही प्रेजेंट रहती है। और एंटीजन की अगर हम बात करें तो एंटीजन में उनके नेम के बिल्कुल सेम नेम से आप याद कर सकते हैं कि जो ए होता है उसमें एंटीजन ए होगा, बी है तो उसमें एंटीजन बी होगा, उसी से उसका नाम पड़ा। ए बी है तो उसमें एंटीजन ए एंड बी है, और जो ओ है तो उसमें कोई भी नहीं है, यानी कि जो एंटीजन जो बी ए बी है उसमें दोनों ही एंटीजन है, एंटीजन ए बी है और एंटीजन बी भी है, ठीक है, तभी इसको ए बी बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो है ये कंपैरेटिव स्टडी है of this four blood groups, ठीक है, जो कि आप चार्ट के थ्रू अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि ग्रुप ए जो होता है उसमें एंटीजन ए होगा और एंटीबॉडी बी होगी, और उसमें वो किस किस को दे सकता है, blood group जो होता है वो किस किस को दे सकता है, ए को और बी को दे सकता है, मतलब ए को और ए बी को दे सकता है, और ले किससे सकता है, वो ए से और ओ से ले सकता है, ए ग्रुप वाला, ठीक है। और जो बी ग्रुप होता है वो उसमें एंटीजन बी होगा और एंटीबॉडी उसमें ए होगी, उसमें जो ये होगा किस किस को दे सकता है, बी को, एक तो अपने ग्रुप को देगा और दूसरा ए बी को दे सकता है, ठीक है। और ये जो वाला होता है ओ, ये मतलब सॉरी, ये जो ले किससे सकता है, ये ओ से ले सकता है और अपने ग्रुप से ले सकता है, यानी कि ये जो बी होता है ये बी से ले सकता है और ओ से ले सकता है, ठीक है, बी वाला।
अच्छा, अब ओ की बात करें ब्लड ग्रुप, तो इसमें जो ब्लड ग्रुप ओ में क्या एब्सेंट रहता है, एंटीजन तो बिल्कुल नहीं होता है, और इसमें दोनों एंटीबॉडीज़ प्रेजेंट रहती हैं। और इसमें जो होता है ये किस किस को दे सकता है, ये सभी को दे सकता है, चारों को, ए बी ओ और ए ए बी को। और इसमें ब्लड ग्रुप ये किससे ले सकता है, केवल ओ से ले सकता है, ठीक है। और ये जो ए बी होता है, ये जो ए बी होता है इसमें दोनों एंटीजन होते हैं, ए एंड बी, और एंटीबॉडी एब्सेंट होते हैं। ये जो होता है किसको दे सकता है, ये ए बी को दे सकता है केवल, ठीक है। और ले किससे सकता है, A B O and A B, यानी कि ये सभी से ले सकता है, यूनिवर्सल डोनर बोलते हैं इसी, यूनिवर्सल जो रिसिपेंट इसको बोलते हैं, ठीक है। ये यूनिवर्सल डोनर हो गया, ये यूनिवर्सल रिसिपेंट हो गया। लेकिन ये ऐसा देखा नहीं जाता, ये सिर्फ बुक्स में है, अदरवाइज चाहे इमरजेंसी होती तो ए बी इमरजेंसी में इसको दे सकते हैं, लेकिन जनरली जो होता है ए बी को ए बी ही दिया जाता है, ठीक है। और अब हम देखते हैं इसके ब्लड ग्रुप की जो व्हाट ब्लड टाइप्स मैच, कैसे कैसे उसको मैच करा करते हैं। तो जो ए बी ए ग्रुप के बारे में देखें तो इसमें एंटीजन ए और एंटीबॉडी बी होती है, तो ये जो होता है ब्लड ग्रुप ए में देखा देखने को मिलता है। और ये किसको डोनेट कर सकता है, ये ए बी को डोनेट कर सकता है, ले सकता है ये। और ये किस किस से ले सकता है, ए से और ओ से, ठीक है। ये आप रिटर्न में आप वैसे बना सकते हैं, डायग्राम में जैसे मैंने दिखाया था वैसे बना सकते हैं। ये देखिए, ये, ये है रेड ब्लड सेल, आरबीसी है, इसमें एंटीजन प्रेजेंट है, देखिए ये एंटीजन हो गए इसके सरफेस पे, और इसके प्लाज्मा में एंटीबॉडीज बी प्रेजेंट है ए में, ठीक है। और जो बी ग्रुप है उसमें एंटीजन ए बी प्रेजेंट है इसके सरफेस पे, और इसमें जो प्लाज्मा में इसमें एंटीबॉडीज ए प्रेजेंट है, ठीक है, बी में। और जो ए बी ब्लड ग्रुप है उसमें सरफेस में ए और बी दोनों एंटीजन प्रेजेंट है ए बी में, लेकिन एंटीबॉडी उसके प्लाज्मा में कोई भी नहीं है, ठीक है। अब ये जो है ओ ग्रुप है, ओ में क्या है, कोई भी एंटीजन प्रेजेंट नहीं है, लेकिन उसमें एंटीबॉडी कौन कौन सी है, दोनों ही प्रेजेंट है, यानी कि ए भी प्रेजेंट है और बी भी प्रेजेंट है, ठीक है। तो बी, अगर बी ग्रुप की बात करें तो एंड इसमें बी ग्रुप में क्या होता है कि एंटीबॉडी ए प्रेजेंट होती है इसमें बी ग्रुप में, और एंटीजन तो इसके नेम से ही बताइए कि बी एंटीजन होगा और एंटीबॉडी इसमें ए होगी, ठीक है। और ये जो होता है ये किसको दे सकता है, ए और ए बी दोनों को दे सकता है। किससे ले सकता है, बी से और ओ से ले सकता है। आप चाहे चार्ट के डाय जो ये डायग्राम के हिसाब से भी आप समझ सकते हैं, ये चार्ट जो बना है डोनर हो गए, ये ये रिसिपेंट हो गए, ये जो ओ होता है वो सभी को दे सकता है, ठीक है। और जो ए होता है वो ए से ए को दे सकता है और ए बी को दे सकता है। बी किसको दे सकता है, बी को दे सकता है और ए बी को दे सकता है। और ए बी किसको दे सकता है, सिर्फ ए बी को दे सकता है, ठीक है।
अच्छा, ब्लड ए बी की बात करें तो ए बी में तो हमने देख लिया था कि दोनों इसमें एंटीजन होते हैं, एंटी ये जो ब्लड जो ए बी जो होते हैं उसमें both A and B antigen present रहते हैं और एंटीबॉडीज इसमें एब्सेंट रहते हैं। और ये जो ए बी होता है ये किस किस को दे सकता है, डोनेट कर सकता है, ए और बी को ये दे सकता है केवल, और ले किससे सकता है, इन चारों से ये ले सकता है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल रिसिपेंट भी इसको बोलते हैं। ओ जो होता है इसमें हमने देख लिया था कि एंटीजन जो होते हैं इसमें एब्सेंट होते हैं ब्लड में, लेकिन इसमें दोनों एंटीबॉडीज़ जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और ये जो होता है किसको डोनेट कर सकता है, ये सॉरी ये आर जो होता है बाय मिस्टेक इसमें प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया, ये ए बी ए बी और ओ, ये चारों ब्लड ग्रुप हैं जिसको कि ये डोनेट कर सकता है। कौन, ये ब्लड ग्रुप ओ। और ये ले किससे सकता है, सिर्फ ये ओ से रिसीव कर सकता है, इसीलिए इसको ये दे सबको सकता है ना, चारों को दे सकता है, इसलिए इसको यूनिवर्सल डोनर भी बोलते हैं, ठीक है। और ये ले सिर्फ एक से ही सकता है, ठीक है। और जो ए बी था उसको यूनिवर्सल रिसिपेंट बोलते हैं क्योंकि वो सभी से ले सकता है। अच्छा, जो अब हम देखते हैं बी, मतलब इसका ए पोर्शन तो हमने देख लिया ब्लड ग्रुप का, अब बी में हम देखते हैं आर एच सिस्टम और, और R H antigen is found on membrane of red blood cell. ये कहाँ पे रहते हैं, रेड ब्लड सेल के मेम्ब्रेन में पाए जाते हैं जो आर एच फैक्टर होते हैं, ठीक है, आर एच एंटीजन। और ये जो होते हैं जो antigen are present are called R H factor, जिसमें एंटीजन प्रेजेंट होता है उसको आर एच फैक्टर बोलते हैं, और जिसमें एंटीजन एब्सेंट होता है उसको आर एच ये बोलते हैं। देखिए इसमें कुछ प्रेजेंट नहीं है तो ये क्या हो गया, आर एच नेगेटिव हो गया, और इसमें प्रेजेंट है तो ये क्या हो गया, आर एच पॉजिटिव हो गया। P for present, A for absent, तो एब्सेंट है इसमें और इसमें प्रेजेंट है, तो ये आर एच पॉजिटिव, पॉजिटिव मतलब प्रेजेंट, नेगेटिव मतलब नो, कोई प्रेजेंट नहीं है, ऐसे समझ लीजिए, ठीक है। तो ये जो R H factor, this antigen is found in absent about, about 85% of total population, यानी कि जो टोटल पॉपुलेशन में 85% तो एंटीजन पाया जाता है सबके आरबीसी मतलब ब्लड में, और जो एब्सेंट होते हैं वो 15% होता है, जो एंटीजन होगा वो 15% लोगों में एब्सेंट होता है। तो जो इसलिए जो होता है 85% टोटल पॉपुलेशन जो होती है आर एच पॉजिटिव होंगी और उसके 15% पॉपुलेशन जो होती है आर एच नेगेटिव होगी, यानी कि टोटल पॉपुलेशन की 15% ही आर एच नेगेटिव होती है, यानी कि कम देखने को मिलते हैं नेगेटिव, पॉजिटिव सब ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो thank you guys for watching this video. Please like, share, comment and subscribe this channel. Please do like, share, comment and subscribe, okay. And please इसमें लाइक तो ज़रूर कर लीजिए जाते जाते। और देखिए ये मैंने आगे को बनाया है, ये हम आगे को देखेंगे कि कैसे कैसे आर ये पूरा कैसे ये आगे का इसका जो प्रोसेस, जो मेन हेडिंग था R S isoimmunization during pregnancy, वो हम देखेंगे इसके नेक्स्ट वाले पार्ट में, नहीं तो वीडियो बहुत ही लेंदी हो जाएगा, है ना। तो इसमें हम देख लेंगे कि कैसे कैसे जो इंडिविजुअल होता है वो आ, कौन इंडिविजुअल होते हैं जो एंड ये जो एंटी आर एच एंटीबॉडीज़ को नहीं बना पाते हैं और कौन इंडिविजुअल होते हैं जो इसको बना पाते हैं, किस तरीके से ये बेबी में क्रॉस करता है, ये मतलब कैसे इसके मैनेजमेंट होता है, ये सारा हम देखेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट, अब ये सेकंड पार्ट में मिलेंगे, ओके। तो तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, और सब्सक्राइब करना, लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए, जाते जाते लाइक कर जाइए। Okay bye, good bye.